आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Percentage में इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट से जुड़े हुए क्वेश्चंस, उनको किस तरह से सोल्व किया जाता है, कम से कम टाइम में इजी मेथड से, स्मार्ट मेथड से आप उसको किस तरह से सोल्व कर सकते हो, आज मैं आपको बताऊंगा। Percentage काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे जुड़े हुए सिक्स पार्ट हम कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने किसी पार्ट को मिस कर दिया है तो यहाँ पर क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं। और जो व्यूअर्स फर्स्ट टाइम हमारे इस चैनल पर हैं वो यहाँ पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी नए वीडियो का अपडेट नोटिफिकेशन आप मिस न करें। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा ताकि मुझे पता चल सके आपको ये वीडियो कितना पसंद आ रहा है। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है समीर गहलोत, thetubeguru में आप सभी का स्वागत है। Part 7, Percentage, इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट। तो फ्रेंड्स, Percentage में इंक्रीमेंट होना और डिक्रीमेंट होना एक तरह से कह सकते हैं Percentage में कुछ चेंज होगा, ठीक है। और वो Percentage में चेंज हम किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं, final value minus initial value. जो वैल्यूज दी गई हैं, फाइनल जो वैल्यू है उसमें से हम इनिशियल वैल्यू को सब्ट्रैक्ट करेंगे, उसको डिवाइड करेंगे इनिशियल वैल्यू से और पूरी उस वैल्यू को इंटू कर देंगे हंड्रेड के साथ में, और ये एक Percentage वैल्यू होगी। भाई Percentage चेंज हम फाइंड आउट कर रहे हैं, चेंज मतलब इंक्रीज और डिक्रीज, that mean increment हुआ है Percentage में या डिक्रीमेंट हुआ है। अब ये कैसे पता चलेगा कि इंक्रीमेंट हुआ है डिक्रीमेंट हुआ है, तो इसका पता चलेगा यहाँ से। जब आप फाइनल वैल्यू में से इनिशियल वैल्यू को सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो जो वैल्यू आएगी, अगर पॉजिटिव वैल्यू आती है तो उसका मतलब है Percentage जो है वो क्या है, इंक्रीज है, ठीक है, इंक्रीमेंट हुआ है। और अगर सब्ट्रैक्ट करने पर जो वैल्यू है नेगेटिव आती है उसका मतलब है डिक्रीमेंट हुआ है, डिक्रीज हुई है वैल्यू। तो दोनों ही साइन से आप ये पता कर सकते हैं इंक्रीमेंट हुआ है या फिर डिक्रीमेंट हुआ है। इसको आप एक एग्जांपल से समझिए। मान लीजिए राइस की जो प्राइस थी वो पहले थर्टी रुपीज़ पर केजी थी और बाद में कितनी हो गई, ट्वेंटी रुपीज़ पर केजी। अब यहाँ पर इनिशियल वैल्यू क्या होगी, थर्टी रुपीज़, पहले कितनी थी थर्टी, तो इनिशियल वैल्यू क्या होगी थर्टी और फाइनल वैल्यू क्या होगी ट्वेंटी। तो Percentage में जो चेंज आया है वो फाइंड आउट किस तरह से करेंगे हम, देखिए final value minus initial value, that means twenty minus thirty divided by initial value, तो थर्टी इंटू हंड्रेड। सोल्व कर लेते हैं इसे। देखिए ट्वेंटी माइनस थर्टी कितना आ जाएगा, minus ten divided by thirty into hundred, zero से जीरो कैंसिल हो जाएगा। अब hundred by three, hundred by three कितना हो जाएगा, thirty three with one by three percent, ठीक है। वन बाई थ्री जो फ्रैक्शन है उसको Percentage में अगर हम चेंज करते हैं तो कितना आ जाता है, thirty three with one by three percent. तो यहां पर हम कहेंगे अब ये जो वैल्यू है नेगेटिव होगी, ठीक है, साइन क्या है, नेगेटिव है।
तो percentage चेंज की अगर हम बात करें तो percentage चेंज कितना होगा, 33 विद वन बाई थ्री परसेंट। और वैल्यू की इंक्रीमेंट की और डिक्रीमेंट की बात करें तो यहाँ पर वैल्यू डिक्रीज हुई है, ठीक है, वैल्यू डिक्रीज हुई है क्योंकि साइन जो है वो माइनस का आया है। तो इजीली इस फॉर्मूले में आप वैल्यूज पुट करके percentage जो चेंज हुआ है वो फाइंड आउट कर सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इफेक्टिव percentage चेंज क्या होता है। If a value of an object is first change, change मतलब इंक्रीज और decrease by a percent and then change increase और decrease by b percent, then effective percentage change equals to plus minus a plus minus b plus plus minus a into plus minus b divided by hundred. तो देखिए यहाँ पर कहा गया है अगर कोई वैल्यू है, देखिए किसी भी ऑब्जेक्ट की, ऑब्जेक्ट मतलब कोई भी पैरामीटर हो सकता है, प्राइस, प्रॉफिट, स्पीड के बारे में बोला जा सकता है, तो कोई भी वैल्यू हो सकती है। अगर उसमें स्टार्टिंग में चेंज हो रहा है ए परसेंट से और बाद में ए परसेंट चेंज होने के बाद में फिर से चेंज हो रहा है बी परसेंट से, तो उसको चेक करने के लिए percentage चेंज जो हुआ है उस percentage चेंज को फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, इस फॉर्मूले का यूज करेंगे, plus minus A plus minus B plus plus minus A into plus minus B divided by hundred. अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर कब हम प्लस साइन जो है वो यूज करेंगे, कब हम माइनस साइन यूज करेंगे। तो जब भी इंक्रीमेंट की बात होगी तो आप प्लस साइन यूज करेंगे, ठीक है। जब भी इंक्रीमेंट की बात होगी, जब भी इंक्रीमेंट की बात होगी आप प्लस साइन यूज करेंगे, और जब भी डिक्रीमेंट की बात होगी आप माइनस साइन यूज करेंगे। तो ये आपको ध्यान में रखना है, जहां पर भी प्लस माइनस लिखा हुआ है तो आपको एक साइन यूज करना है फॉर्मूले में। तो इंक्रीमेंट होता है तो आपको प्लस साइन यूज करना है, डिक्रीमेंट होता है तो माइनस साइन यूज करना है। अगर आपसे कहा जाए फर्स्ट जो चेंज हुआ है वो इंक्रीज हुआ है, ठीक है, इंक्रीज हुआ है ए परसेंट से, तो आपको यहाँ पर प्लस ए लेना है। अगर बोल दिया जाए डिक्रीज हुआ है ए परसेंट से तो माइनस ए लेना है। इसी तरह से बी के साथ में करना है, इंक्रीज हुआ है तो प्लस साइन लेना है और डिक्रीज हुआ है तो माइनस साइन लेना है। और फ्रेंड्स कंपाउंड इंटरेस्ट में भी हमने इस फॉर्मूले को यूज किया है। अगर आपने मिस कर दिया वो टॉपिक तो यहाँ पर क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं, क्योंकि इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट हमने फाइंड आउट किया था, ठीक है। इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट हमने फाइंड आउट किया था। जब भी हमें टू ईयर के लिए अलग-अलग percentage दी गई थी, रेट ऑफ इंटरेस्ट दी गई थी, तो उसको एक साथ कैलकुलेट करने के लिए हमने इसी तरीके से फॉर्मूले को यूज किया था और एक effective rate of interest find out की थी। तो वो जो कॉन्सेप्ट है आपको वहां से काफी इजीली समझ में आ जाएगा। और ये टू ईयर के लिए हमने यूज किया था, थ्री ईयर के लिए भी वहां पर यूज किया था। जनरली percentage से जुड़े हुए जो इफेक्टिव percentage चेंज के जो क्वेश्चंस हैं टू ईयर के लिए आते हैं, थ्री ईयर के लिए भी आएंगे, तो आपको क्या करना होगा ये मैं आपको बताऊंगा। अब इसको एक एग्जांपल से हम समझते हैं। मान लीजिए कोई कंपनी है जिसका प्रॉफिट है वो स्टार्टिंग में टू परसेंट से इंक्रीज हुआ और फिर नेक्स्ट ईयर में वो फोर परसेंट से इंक्रीज हुआ और हमसे ये पूछा जा रहा है जो percentage चेंज हुआ वो कितना हुआ, तो ओवरऑल percentage चेंज हमको यहाँ पर बताना है। तो उस ओवरऑल percentage चेंज को फाइंड आउट करने के लिए हम इस फॉर्मूले को यूज करेंगे। तो क्या हो जाएगा, टू प्लस, अब देखिए इंक्रीज हुआ है, इंक्रीज हुआ है तो दोनों हम प्लस में वैल्यूज लेंगे, ए भी प्लस में होगा और बी भी प्लस में होगा, तो two plus four plus two into four divided by hundred होगा। तो इसको सोल्व कर लेते हैं, टू प्लस फोर कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, ठीक है। और इसको सोल्व करने पर क्या आएगा, two into four eight, eight divided by hundred that means point zero eight. तो ऐड करेंगे सिक्स के साथ में तो कितना हो जाएगा, सिक्स पॉइंट जीरो एट। तो ये जो percentage है ये हमें बताएगी कितना चेंज हुआ है percentage में, कितना चेंज हुआ है, सिक्स पॉइंट जीरो एट परसेंट। अब ये तो बात हुई टू टाइम percentage चेंज हुई उसकी। मान लीजिए नेक्स्ट ईयर में जो प्रॉफिट है वो टू परसेंट से इंक्रीज हो जाता, ठीक है, तो थ्री टाइम यहाँ पर percentage चेंज हुई है, अलग-अलग इंक्रीमेंट हुआ है, तो ओवरऑल percentage चेंज जो हुआ है उसको किस तरह से आप फाइंड आउट कर सकते थे। देखिए स्टार्टिंग में टू ईयर का percentage चेंज जो हुआ उसको आपने फाइंड आउट किया सिक्स पॉइंट जीरो एट, ठीक है। अब आपको इन दोनों को लेना है, नेक्स्ट ईयर की जो percentage है उसको और जो percentage आपके पास में आ गई है टू ईयर को कैलकुलेट करते हुए, उन दोनों को आपको लेना है और इसी फॉर्मूले में आपको ये वैल्यूज पुट करनी है जिससे ओवरऑल जो percentage चेंज है वो फाइंड आउट हो जाएगा। देखिए इसको ए मान लेते हैं हम, पॉजिटिव वैल्यू है तो six point zero eight plus two plus six point zero eight into two divided by hundred हो जाएगा। तो इसको सोल्व कर लेते हैं, six point zero eight plus two कितना हो जाएगा, एट पॉइंट जीरो एट, और यहां पर कितना आ जाएगा six point zero eight into two that means twelve point sixteen, twelve point one six, ठीक है। और उसको हंड्रेड से डिवाइड करना है तो वैल्यू क्या आ जाएगी, पॉइंट वन टू वन सिक्स। अब इन दोनों को ऐड करना है तो यहां पर वैल्यू आ जाएगी eight point two zero one six percent, ठीक है। तो ओवरऑल percentage की हम बात करें तो चेंज कितना हुआ है, eight point two zero one six percent. तो अगर हमसे कहा जाता है स्टार्टिंग में प्रॉफिट है वो इतना था तो फर्स्ट टू परसेंट से इंक्रीज हुआ, तो पहले हम उसको फाइंड आउट करते, फिर जो भी वैल्यू आई उसको फोर परसेंट से इंक्रीज करते, फिर जो भी वैल्यू आई उसका टू परसेंट हम देखते, फिर उससे इंक्रीज करते। तो ऐसा ना करके एक percentage हमने फाइंड आउट कर ली, इस percentage से डायरेक्ट हम कैलकुलेट कर सकते हैं भाई प्रॉफिट में कितना चेंज हुआ। अब percentage चेंज से जुड़े हुए कुछ क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं। Question number first, Nike's stock price has dropped from dollar one sixty a share to dollar one hundred fifteen a share this past month.
In the same time Adidas had its stock price rise from dollar sixty a share to dollar seventy eight. Which company experience the larger percent of change? तो देखिए क्वेश्चन में हमसे क्या कहा गया है, दो कंपनीज हैं, नाइकी के जो स्टॉक प्राइस हैं वो गिरे हैं, जो शेयर की एक वैल्यू थी 160 से वो कितनी हो गई है, 115 हो गई है। और एडिडास के स्टॉक जो हैं वो बढ़े हैं, उसके एक शेयर की जो वैल्यू थी 60 वो बढ़कर कितनी हो गई, 78 हो गई। हमसे ये पूछा जा रहा है कौन सी कंपनी ने ज़्यादा percentage चेंज जो है वो एक्सपीरियंस किया है, महसूस किया है। तो percentage चेंज फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास में फॉर्मूला है, percentage चेंज किस तरह से फाइंड आउट करते हैं, final value minus initial value divided by initial value, और इसको इंटू करना है 100 के साथ में। तो पहले नाइकी जो कंपनी है उसका जो percentage चेंज हुआ है वो हम फाइंड आउट कर लेते हैं, ठीक है। क्या हो जाएगा, फाइनल वैल्यू क्या है, फाइनल वैल्यू है 115, इनिशियल वैल्यू क्या थी 160 डिवाइडेड बाय 160 इंटू 100। तो सोल्व कर लेते हैं इसे, क्या हो जाएगा 115 माइनस 160 माइनस 45 डिवाइडेड बाय 160 इंटू 100, जीरो से जीरो कैंसिल। अब 45 को डिवाइड करना है 16 से, देखिए कितने टाइम डिवाइड होता है, 2.8125। तो ये डिवाइड होगा 2.8125 टाइम, और इसको हमें इंटू करना है 10 के साथ में, ठीक है। तो वैल्यू क्या है, नेगेटिव वैल्यू है, तो नेगेटिव ही percentage हमारे पास में आएगी। कितनी percentage आ जाएगी, 28.125%। तो नाइकी की स्टॉक प्राइस में जो percentage चेंज आया है वो कितना आया है, 28.125%। अब एडिडास के स्टॉक में जो चेंजेस आया है वो देख लेते हैं, क्या हो जाएगा। यहाँ पर जो फाइनल वैल्यू है वो क्या है, 78, और इनिशियल वैल्यू क्या थी, 60। अब यहाँ पर डिवाइड में इनिशियल वैल्यू रखनी होती है तो यहाँ पर हम 60 लिखेंगे, ठीक है, और इसको इंटू करना है 100 से। सोल्व करेंगे इसको तो देखिए कितना आ जाएगा, 78 minus sixty, that means 18, 18 divided by 60 into 100। तो सोल्व करते हैं इसे, 10 से 10 कैंसिल, 6 से 18 डिवाइड होगा 3 टाइम, तो वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी 30%, ठीक है। तो यहाँ पर एडिडास के स्टॉक प्राइस में जो चेंज हुआ है, percentage चेंज हुआ है, वो कितना हुआ है, 30%। तो यहाँ पर हमें क्लियरली दिख रहा है कि ज़्यादा percentage चेंज किसमें हुआ है, एडिडास कंपनी में, ठीक है। ज़्यादा percentage चेंज किसमें हुआ है, एडिडास कंपनी में, क्योंकि यहाँ पर 30% हुआ है। यहाँ पर नाइकी के स्टॉक प्राइस में जो चेंज हुआ है वो कितना हुआ है, 28%। भाई नेगेटिव है वो बात अलग है, पर percentage चेंज कितना हुआ है, 28%। तो क्लियरली हम कहेंगे ज़्यादा जो percentage चेंज एक्सपीरियंस किया है वो एडिडास कंपनी ने किया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, question number 2।
15 fans attended a band's first concert, 18 fans attended their second concert. What was the percent increase in number of fans from the first concert to the second? तो क्वेश्चन में हमसे कहा गया है एक बैंड है जिसके फर्स्ट कॉन्सर्ट को अटेंड किया 15 फैंस ने और सेकंड कॉन्सर्ट को अटेंड किया 18 फैंस ने। हमसे ये पूछा जा रहा है जो Percentage इंक्रीमेंट हुआ है, Percentage जो इंक्रीज हुई है फर्स्ट कॉन्सर्ट से लेकर सेकंड कॉन्सर्ट में, वो Percentage क्या है ये हमको बताना है। तो Percentage चेंज हमें यहाँ पर फाइंड करना है। उसके लिए हमारे पास में फॉर्मूला है, क्या है, final value minus initial value divided by initial value into hundred. अब यहाँ पर फाइनल वैल्यू क्या है, 18। भाई सेकंड कॉन्सर्ट को कितने फैंस ने अटेंड किया, 18 ने, तो फाइनल वैल्यू है 18। इनिशियल वैल्यू कितनी है, 15, तो डिवाइड करेंगे हम 15 से इंटू 100। सोल्व करते हैं इसे, 18 माइनस 15 कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, 3 बाय 15 इंटू 100। अब देखिए 3 से ये 1 टाइम डिवाइड होगा और 3 से ये 5 टाइम डिवाइड होगा और 100 5 से डिवाइड हो जाएगा 20 टाइम। तो यहाँ पर जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, 20%। तो नंबर ऑफ फैंस में जो चेंजेस आए हैं Percentage में वो कितना है, 20%। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड डिस्कस करते हैं। क्या दिया हुआ है, the profit made by a company in the year 2014 was rupees 18 lakh. In the year 2012 the profit of the same company was rupees 24 lakh. Find the percentage change in the profit of the company. तो क्वेश्चन में हमसे कहा गया है एक कंपनी है जिसने अपना प्रॉफिट बनाया है 2014 में 18 लाख और उसका जो प्रॉफिट था 2012 में वो था 24 लाख। तो हमसे यहाँ पर ये कहा जा रहा है हमको फाइंड करना है Percentage चेंज जो उसके प्रॉफिट में हुआ है वो Percentage चेंज हमें यहाँ पर बताना है, फाइंड करना है। तो देख लेते हैं Percentage चेंज जो है वो कितना आया है। इसको फाइंड आउट करने के लिए क्या करते हैं हम, final value minus initial value divided by initial value into 100। तो देखिए यहाँ पर इनिशियल वैल्यू क्या है, इनिशियल वैल्यू है 24 लाख और फाइनल वैल्यू क्या है 18 लाख। भाई 2014 में प्रॉफिट कितना हुआ है 18 लाख। तो 18 लाख में से हमें 24 लाख माइनस करना है, तो वैल्यू यहाँ पर क्या आ जाएगी माइनस सिक्स लाख और उसको डिवाइड करना है 24 लाख से, इनिशियल वैल्यू क्या है 24 लाख, ठीक है। अब यहाँ पर इंटू हमें कर देना है इसको 100 से Percentage में, क्योंकि ये वैल्यू हमें चाहिए। 50 से 50 कैंसिल आउट हो जाएंगे, 6 से 24 डिवाइड होगा 4 टाइम और 100 डिवाइड होगा 4 से 25 टाइम। तो यहाँ पर वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट। अब Percentage चेंज की हम बात करें तो Percentage चेंज जो हुआ है वो कितना हुआ है 25%, ठीक है। कंपनी के प्रॉफिट में जो Percentage चेंज आया है वो कितना आया है 25%। और इंक्रीज और डिक्रीज की बात करें प्रॉफिट में तो यहाँ पर इजीली आप देख सकते हैं भाई माइनस का साइन आया है तो प्रॉफिट में डिक्रीमेंट हुआ है, प्रॉफिट डिक्रीज हुआ है कितनी परसेंट से, 25% से। तो फ्रेंड्स जो क्वेश्चंस हैं इजी हैं, इजीली आप इनको सोल्व कर सकते हो। बस फाइनल वैल्यू और इनिशियल वैल्यू आपको पहचाननी है और फॉर्मूले में पुट करना है, तो आंसर इजीली आप फाइंड आउट कर पाओगे। फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करना, मत भूलिए, अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर कीजिए और कमेंट आप कीजिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 4, The salary of a worker was first increased by 10% and thereafter decreased by 5%. What was the change in his salary? तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में क्या दिया गया है, एक वर्कर है जिसकी सैलरी पहले तो इंक्रीज हुई 10% के साथ में और फिर बाद में डिक्रीज हुई 5% से। तो Percentage में जो चेंज आया है वो हमको फाइंड आउट करना है। तो इसको क्वेश्चन को देखकर आपको इजीली लग रहा होगा इफेक्टिव Percentage चेंज से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। तो इफेक्टिव Percentage जो है, इफेक्टिव Percentage चेंज जो है वो हम किस तरह से फाइंड आउट करते हैं, plus minus A plus minus B plus plus minus A into plus minus B divided by 100। यही फॉर्मूला होता है इफेक्टिव Percentage चेंज का। अब देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है, फर्स्ट टाइम सैलरी जो है इंक्रीज हुई है 10% से, तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, 10% हो जाएगी। सेकेंड टाइम वैल्यू डिक्रीज हुई है 5% से, तो बी की जो वैल्यू होगी वो 5% होगी, लेकिन नेगेटिव में, क्योंकि वैल्यू डिक्रीज हुई है। ठीक है, तो यहाँ पर वैल्यूज पुट कर लेते हैं, 10 minus five plus ten into minus five divided by hundred, यही होगा। अब इसको सोल्व कर लेते हैं। देखिए टेन माइनस फाइव कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। यहाँ पर वैल्यू कितनी आ जाएगी, ten into minus five that means minus fifty. को डिवाइड करना है हंड्रेड से, वन जीरो से वन जीरो कैंसिल, टेन डिवाइड होगा फाइव से टू टाइम, तो यहाँ पर वैल्यू क्या आ जाएगी, minus one by two. Minus one by two का मतलब क्या है, माइनस जीरो पॉइंट फाइव। ठीक है, माइनस वन बाई टू का मतलब क्या है, minus zero point five. Plus और माइनस अगर इंटू होते हैं तो माइनस वैल्यू आती है। ठीक है, तो फाइव माइनस जीरो पॉइंट फाइव कितना हो जाएगा, फोर पॉइंट फाइव। और ये एक Percentage वैल्यू होगी, तो परसेंट में कितना चेंज आया है, four point five percent. Total percent में जो चेंज आया है वो कितना आया है, four point five percent. That means उसकी जो सैलरी है वो इंक्रीज होगी। वैल्यू हमारे पास में पॉजिटिव आई है, इस वजह से उसकी जो सैलरी है इंक्रीज होगी फोर पॉइंट फाइव परसेंट से। और एग्जाम में आपको इतनी स्टेप्स लिखने की जरूरत नहीं है, फॉर्मूला जो है वो लिखने की जरूरत नहीं है, आपको याद होना चाहिए। डायरेक्ट आप वैल्यूज पुट कर लें, पेपर वर्क सिर्फ इतना ही करें, सिर्फ एक स्टेप लिखे, इसको सोल्व करके फाइंड आउट कर लें। और ये जो स्टेप्स हैं इनको भी लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कैलकुलेशन यहाँ पर इतनी ईजी है जिसे आप माइंड में भी कर सकते हैं। ए की वैल्यू आपको पता है, बी की वैल्यू आपको पता है माइनस फाइव, तो ए टेन माइनस फाइव, ठीक है, ए प्लस बी कितना हो जाएगा टेन माइनस फाइव यानी कि फाइव। और नेक्स्ट जो स्टेप है वो क्या है, A into B, that means ten into minus five minus fifty divided by hundred minus one by two आएगा, that means minus zero point five, five minus zero point five that means four point five. तो इजीली आप माइंड में कैलकुलेट कर सकते हो, कोई भी स्टेप आपको लिखने की जरूरत नहीं है। तो प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा आप करें, फॉर्मूला आप एग्जाम में नहीं लिखें, पेपर वर्क कम से कम करें, ईजिली आप अपना टाइम बचा पाएंगे और क्वेश्चन को सोल्व कर पाएंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number 5।
A shopkeeper marks the prices of his goods at 20% higher than the original price. After that, he allows a discount of 10%. What profit or loss did he get? तो क्वेश्चन में हमसे कहा जा रहा है एक दुकानदार है जिसने अपने सामान की जो प्राइस है वो पहले तो 20% से बढ़ा दी, ठीक है, पहले उसने 20% से इंक्रीज कर दी, उसके बाद में उसने डिस्काउंट दिया। डिस्काउंट का मतलब है प्राइस डिक्रीज कर दी 10% से। हमसे ये पूछा जा रहा है उसको प्रॉफिट होगा या फिर लॉस होगा, तो कितना प्रॉफिट होगा और कितना लॉस होगा ये हमको फाइंड आउट करना है। तो क्वेश्चन में पहले Percentage इंक्रीज हो रही है, फिर Percentage डिक्रीज हो रही है, तो इफेक्टिव Percentage चेंज जो है वो क्या आ जाएगा। भाई फॉर्मूला आप ध्यान में रखें, डायरेक्ट मैं वैल्यूज को लिख रहा हूं यहाँ पर। ए क्या हो जाएगी, 20% इंक्रीज हुई है तो पॉजिटिव वैल्यू लेंगे, 10% क्या है, डिक्रीज हुई वैल्यू है, डिस्काउंट के बाद में है, डिक्रीज किया है वैल्यू को 10% से, तो ये नेगेटिव वैल्यू हम लेंगे। तो क्या हो जाएगा effective percentage change, 20 minus ten plus twenty into minus ten divided by hundred. Twenty minus ten कितना होगा, ten plus twenty into ten, minus का टेन है तो वैल्यू क्या आ जाएगी, minus two hundred divided by hundred, two zero से टू जीरो कैंसिल, तो टोटल यहाँ पर कितना आ जाएगा, ten minus two, that means eight. तो एट परसेंट का प्रॉफिट हुआ है उसे, लॉस नहीं हुआ है। लॉस क्यों नहीं हुआ है, क्योंकि वैल्यू जो है हमारे पास में नेगेटिव नहीं आई है, वैल्यू जो आई है हमारे पास में पॉजिटिव वैल्यू आई है। Percentage चेंज का हम बात करें तो एट परसेंट चेंज हुआ है और पॉजिटिव वैल्यू होने की वजह से हम ये कहेंगे उसको प्रॉफिट हुआ है, और प्रॉफिट कितना हुआ है, एट परसेंट का। तो फ्रेंड्स इस तरह के जो क्वेश्चंस रहते हैं नॉर्मली आप एक वेरिएबल x मानकर सोल्व करते हैं कि स्टार्टिंग में जो प्राइस रही होगी, जो मार्क की होगी वो x की होगी, उसके बाद में उसका 20% कितना हुआ, उसके बाद में जो वैल्यू आई उसको डिक्रीज किया 10% से, फिर ओवरऑल जो वैल्यू आई कंपेयर करके आप देखते हैं, उसके बाद में फिर आप देखेंगे कि Percentage जो चेंज हुआ वो कितना हुआ। तो वेरिएबल मानकर आप इन क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं तो काफ़ी पेपर वर्क आपको करना पड़ता है, टाइम काफ़ी ज़्यादा लग जाता है और उसके बाद में आपका आंसर आता है। तो आप डायरेक्ट इस फॉर्मूले का यूज़ करें, इसको ध्यान में रखें, कई जगह पर काम आएगा, यहाँ पर तो काम आ ही रहा है। इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट आप निकाल सकते हो इसी फॉर्मूले से, तो कंपाउंड इंटरेस्ट में भी काम आएगा। तो कई जगह पर काम आता है, कैलकुलेशन Percentage से जुड़ी हुई कई जगह पर काम आती है, तो आपको इनको ध्यान में रखना है, आपका पेपर वर्क जो है वो कम से कम करना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्या क्वेश्चन है देखिए, the breadth of a rectangle increase by 80% and its length increase by 40%, what will be the percentage change in the area of the rectangle. तो क्वेश्चन है कि एक रेक्टेंगल है जिसकी ब्रीथ है, चौड़ाई है, उसको इंक्रीज किया गया है 80% से और जो लेंथ है उसको इंक्रीज किया गया 40 परसेंट से। हमें यह बताना है percentage चेंज जो हुआ है उसके एरिया में वो कितना है। और इस क्वेश्चन को मैं दोनों तरीके से, जो आपका नॉर्मल मेथड है और इफेक्टिव percentage चेंज से हमने जिस तरह से क्वेश्चन को सोल्व किया, दोनों तरीके से सोल्व करके बताऊंगा ताकि जो टाइम है वो आप कहां पर बचाते हैं ये आपको समझ में आएगा। तो पहले ऑर्डिनरी मेथड हम देखते हैं। मान लीजिए ब्रीथ जो है वो बी मीटर है, लेंथ जो है वो एल मीटर है और एरिया क्या हो जाता है रेक्टेंगल का, ब्रीथ इंटू लेंथ। यहां पर क्या हो जाएगा बी इंटू एल। अब बोला क्या गया है क्वेश्चन में, ब्रीथ जो है रेक्टेंगल की इंक्रीज की गई है 80 परसेंट से, इंक्रीज की गई है, इसका मतलब है हम डायरेक्ट अगर ब्रीथ की बात करें तो किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं, B into one eighty divided by hundred, ठीक है। इससे हम डायरेक्ट ब्रीथ जो है इंक्रीज होने के बाद में कितनी हो गई ये फाइंड आउट कर सकते हैं। तो सोल्व करने पर क्या हो जाएगा 1.08 बी, ठीक है। ब्रीथ कितनी हो गई 1.08 ब्रीथ, जो ओरिजिनल ब्रीथ थी उसकी 1.8 गुना हो गई है, ठीक है। अब लेंथ की बात करें तो लेंथ में कितना इंक्रीमेंट हुआ है भाई, 40 परसेंट से इंक्रीज हुई है, तो L into one forty divided by hundred, one zero से वन जीरो कैंसिल, कितना आ जाएगा 1.4 एल। तो जो ओरिजिनल लेंथ थी उससे 1.4 गुना ज़्यादा बढ़ गई है, 1.4 गुना हो गई है। अब ब्रीथ और लेंथ में इंक्रीमेंट हुआ है तो एरिया में चेंजेस आएंगे, ठीक है। तो एरिया क्या हो जाएगा, इसको हम A1 मान लेते हैं, इसको A2 मान लेते हैं। पहले एरिया क्या था B इंटू एल, अब एरिया क्या हो जाएगा 1.8 B इंटू 1.4 एल होगा। तो इसको सोल्व करने पर A2 की वैल्यू क्या हो जाएगी 18 इंटू फोर्टीन टू फिफ्टी टू, और डेसिमल कहाँ लगेगा लास्ट टू डिजिट से पहले, तो 2.52 पी एल यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, 2.52 बी एल। और यहाँ पर ए वन क्या है बी एल, ठीक है, इंक्रीमेंट नहीं हुआ था, ब्रीथ बी थी, लेंथ एल थी, तो एरिया होगा B into L B L, और ए टू कितना आ गया इंक्रीमेंट के बाद में 2.52 बी एल। अब एरिया में percentage चेंज क्या हुआ है ये फाइंड आउट कर लेते हैं। भाई percentage चेंज किस तरह से फाइंड आउट करते हैं हम, final value minus initial value divided by initial value into hundred. Final value क्या है यहाँ पर ए टू कितना 2.52 बी एल, इनिशियल वैल्यू क्या है A one, that means B L divided by B L into hundred. Solve करने पर क्या हो जाएगा, देखिए इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वैल्यू आएगी यहाँ पर 1.52 B L divided by B L into वन हंड्रेड, तो बी एल से बी एल कैंसिल आउट हो जाएगा, तो 1.52 को इंटू करना है 100 से, तो वैल्यू यहाँ पर आएगी 152%। तो percentage चेंज कितना हुआ, 152%। तो जब ब्रीथ को 80% से इंक्रीज किया जाए, लेंथ को 40% से इंक्रीज किया जाए, तो एरिया में 152% का इजाफा होता है, 152% से इंक्रीमेंट होता है। अब हमारा स्मार्ट मेथड जो है वो यहाँ पर ट्राई करते हैं हम। इफेक्टिव percentage चेंज जो है वो क्या होगा, यहाँ पर ए की वैल्यू जो है वो क्या है, 80 है। भाई इंक्रीज हुआ है तो पॉजिटिव वैल्यू होगी। ए की वैल्यू कितनी हो गई 80, बी की वैल्यू कितनी होगी 40, ये भी इंक्रीज हुआ है तो पॉजिटिव वैल्यू होगी। तो इफेक्टिव percentage चेंज जो है वो क्या हो जाएगा, 80 plus 40 plus 80 into forty divided by hundred. तो 80 प्लस 40 120 प्लस, अब जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, 8 इंटू फोर कितना हो गया 32, ठीक है, 8 इंटू फोर कितना हो गया 32, तो 120 प्लस 32 कितना हो गया 152, और ये एक percentage वैल्यू होगी। तो इफेक्टिव percentage चेंज कितना आया है 152। तो यहाँ पर आप देखिए इतना कुछ करने के बाद में हमारे पास में आंसर कितना आया था 152। यहाँ पर बहुत कम स्टेप में, और इन स्टेप को लिखने की जरूरत नहीं थी, माइंड में आप कैलकुलेट कर सकते थे, इतनी बड़ी कोई कैलकुलेशन नहीं है, डायरेक्ट आप आंसर फाइंड आउट कर सकते थे। तो देखा फ्रेंड्स, आपने स्मार्ट वे से आप अपना कितना टाइम सेव कर सकते हो, कितना कम पेपर वर्क आपको करना पड़ेगा, उससे आपका टाइम बचेगा, टाइम बचेगा तो आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाएंगे और उससे आपका स्कोर बढ़ेगा। और फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक इसे कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ताकि मुझे पता चले कि ये जो वीडियो है वो कितना अच्छा बन रहा है, आपको कितना अच्छा लग रहा है, क्या क्या कमियां इसमें हैं, ताकि मैं उनको सुधार सकूं। और जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो यहाँ पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि कोई भी अपडेट नए वीडियो से जुड़ी हुई आप मिस ना करें। और अगर आपका कोई भी डाउट है तो एफबी पर हमारा ग्रुप बना हुआ है thetubeguru नाम से, वहाँ पर आप अपना डाउट लिखें, 24 आवर्स के अंदर में आपको उसका सोल्यूशन मिल जाएगा।